धैर्य का फल मीठा होता है, ये बिल्कुल सही है। जो भी हम gardening भाई बहन करते हैं, फ्रेंड्स मेरे सारे जानते हैं कि gardening में कितने ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत होती है। अनुभव तो काम आता ही है, पेशेंस भी चाहिए होता है किसी भी पौधे को नया जीवन देने के लिए। गर्मी के सीज़न की मेरी लास्ट जो NURSERY शॉपिंग थी, शायद मैंने उसकी 11 अक्टूबर को वीडियो डाली थी, उसमें मैंने पौधे दिखाए थे, कुछ उसमें महंगे भी थे। तो काफ़ी वो प्लांट है जो मेरे ख़राब स्थिति में हो गए, उनमें से ये देखिए फोर ओ क्लॉक प्लांट भी था, इसके सारे ही पत्ते गिर गए एक एक करके और पूरा जो पौधा पत्तों से खाली हो गया। लेकिन अब इसमें देखिए नई ग्रोथ शुरू हो गई है। और ऐसा ही ये देखिए ये प्लांट था, ये एक मेडिसिनल प्लांट है, इसके जो पत्ते हैं पूरे यानी थे ही नहीं पहले तो एक ख़राब सा पत्ता था, लेकिन इसकी टहनी काफ़ी हेल्दी थी। मुझे लगा कि ये इन्होंने अभी काट काट के ये जो है कटिंग्स लगाई है तो मेरी कटिंग चल जाएगी। तो अब देखिए इसमें भी दो पत्ते तो देखिए आगे तीसरा पत्ता भी आ रहा है। मैं फरवरी 2022 से gardening कर रही हूँ। gardening का शौक़ तो बचपन से था, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से मैं इसी दौरान कर रही हूँ। तो बहुत सारे अनुभव हुए, एक्सपीरियंस हुए और कुछ मुझे बातें पता चली कि कैसे कैसे हम प्लांट्स की देखभाल करें कि हमारे प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो हो। तो यही सारी बातें मैं इस वीडियो में शेयर करूंगी कि कैसे मैं NURSERY से उस वक्त प्लांट्स लेके आई थी, तब किस स्थिति में थे और कैसे मैंने उनकी केयर करके अब क्या उनकी स्थिति है, ये सारी बातें मैं आपसे शेयर करूंगी, वीडियो भी दिखाऊंगी। तो मेरे साथ इस पूरी वीडियो में बने रहिएगा। नमस्कार, मैं मधु सिरसा हरियाणा से Bagiya Ki Mehak में सभी का स्वागत है। और सर्दियां आ रही हैं, सर्दियों के फ्लावर्स भी खिल रहे हैं। और ये देखिए moss rose, baby sunrose sorry, तो ये नहीं मुझे पता था कि इस समय अभी फ्लावरिंग करता है। तो आज के इस वीडियो में मेन टॉपिक तो यही मेरा है कि कैसे मैंने NURSERY के प्लांट्स की देखभाल करके उनको बचाया। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला ये प्लांट जो है ये विधारा है। ये एक वाइन की तरह बढ़ता है, जैसे गिलोय बढ़ती है, एक मेडिसिनल प्लांट है। और इसको इंग्लिश में एलिफेंट क्रीपर भी बोलते हैं क्योंकि इसके पत्ते बहुत ही बड़े साइज़ के होते हैं। अब देखिए इसमें नए पत्ते आ रहे हैं और हर नोड पे भी लग रहा है नए पत्ते आने शुरू हो गए हैं। इसको मैंने अभी तक ट्रांसप्लांट नहीं किया क्योंकि जब ये आया तो बहुत ही ख़राब स्थिति थी इसकी, लेकिन मुझे लगा था कि ये चल जाएगा। तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ वो क्लिप। ये देखिए इसमें एक पत्ता था, ये कटा छटा सा, और दूसरा छोटा सा पत्ता था, लेकिन आगे टहनी मैंने देखी तो उसमें फंगस लगी हुई थी, वो मैंने काट दी थी फिर। और अब देखिए, अब आपने देखा इसकी ग्रोथ बहुत बढ़िया हो रही है। और अब ये दूसरा पौधा देखिए, ये फोर ओ क्लॉक है, इसमें अभी अभी नई ग्रोथ शुरू हुई है। इसकी हालत तो बहुत ही ख़राब हो गई थी, जबकि जब ये आया था बहुत बढ़िया था।
और उस समय मैंने इसकी टिप की कटिंग जो है ऐसे लगा दी थी कोकोपीट में, सीडलिंग बॉक्सेस में। तो मैंने सोचा चलो इसके मैं सीड ही थोड़े सेव कर लूँ, शायद वो सीड पक जाए, लेकिन सीड तो नहीं पके। हाँ, अब इसमें देखिए रूट्स नीचे आनी शुरू हो गई हैं, तो लगता है ये मेरे दो प्लांट बन जाएँगे। इसमें रूट्स हल्की हल्की आ गई हैं और देखिए पत्ते भी कितने इसके हेल्दी है। तो ये दो प्लांट मेरे इस तरह से बन जाएँगे। तो ये होता है अनुभव का कि हमारी टिप की कटिंग मैंने सोचा लग जाती है, क्योंकि टिप इसकी काफ़ी हेल्दी थी। ये उस समय की वीडियो है जब मैं ये प्लांट लेकर आई थी। इसकी ग्रोथ देखिए, नीचे पत्ते नहीं थे लेकिन ऊपर वाले पत्ते काफ़ी अच्छे थे, फूल भी आ रहे थे, काफ़ी सारी इसमें बड्स बनी हुई थी। लेकिन जब मैंने इसको रिपोर्ट किया तो धीरे धीरे इसके सारे पत्ते गिर गए। फिर मैंने इसको छाया में रख दिया और इसकी मिट्टी को हल्का मॉइस्ट रखा, यानी उसको ज़्यादा पानी नहीं दिया, बहुत कम पानी दिया इसको। और इस तरह से ये प्लांट दोबारा से फिर हरा भरा हो गया। आपने पहले जो वीडियो देखी काफ़ी अच्छी, अब इसमें ग्रोथ शुरू हो गई है। ये तीसरा प्लांट फाइकस bonsai, तो इसकी जो पत्तियाँ थी देखिए कितनी घनी थी, पूरा घना प्लांट था, पूरा हेल्दी था और पोट उठाओ तो काफ़ी हल्का था, ऐसे लगता था कोकोपीट ही भरी हुई है। तो पोट में था इसलिए मैंने इसको रिपोर्ट ना करना ही बेहतर समझा, लेकिन धीरे धीरे इसकी सारी पत्तियाँ गिरने लगी क्योंकि मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि इसमें पानी कम दूँ ज़्यादा दूँ। इसकी मैंने वीडियो देखी थी तो उसमें था कि फाइकस को पानी बहुत कम चाहिए और फिर मैंने इसको रिपोर्ट करना ही बेहतर समझा। मैंने एक बहुत ही वेल ड्रेन सोयल बनाई, उसमें मैंने फोर्टी परसेंट तक रेत मिलाई और फिर मैंने इसको जब प्लांट को बाहर निकाला तो इसकी मिट्टी भी काफ़ी अच्छी थी, वेल ड्रेन थी। कोकोपीट तो मुझे नहीं लगी, इसमें कुछ रेड रेड कलर के जो थे छोटे छोटे पत्थर जैसा कुछ था, तो वो भी मैंने टेन परसेंट वो मिट्टी भी इसकी ऐड कर दी और इसमें फंजीसाइड भी डाला कि हो सकता है रूट्स में कुछ प्रॉब्लम हो। रिपोर्ट करने के बाद भी इसकी पत्तियाँ गिर रही थी, सुबह उठती तो सारी पत्तियाँ ज़मीन पे गिरी मिलती, मुझे बड़ा बुरा लगता। उसके बाद मैंने एक और काम किया, क्योंकि वो मैं कई पौधों पे आजमा चुकी थी, तो मैंने इसको भी वो जो है लिक्विड दिया, वो था हल्दी का पानी। तो मैंने एक गिलास में आधा चम्मच हल्दी डाली और इसमें डाल दिया। उसे डालने के बाद तो एकदम जैसे पत्तियाँ गिरनी ही बंद हो गई और आज ये देखिए पौधा बहुत ही हेल्दी ग्रो हो रहा है, इसमें नई नई ग्रोथ भी शुरू हो चुकी है और कोई भी पत्ती इसमें आपको ब्राउन नज़र नहीं आ रही होगी, कोई पत्ती नीचे नहीं गिरती अब, तो बहुत ही अब पौधे की अच्छी ग्रोथ शुरू हो रही है।
ये adenium plant जो मैं लेकर आई थी, इसकी ग्रोथ बहुत ही बढ़िया थी, सभी ने इसकी तारीफ़ की थी, बहुत अच्छा प्लांट आपको मिला है। लेकिन धीरे धीरे इसकी भी पत्तियाँ गिरनी शुरू हो गई। ये कोकोपीट में लगा हुआ था, पोट में लगा हुआ था, मैंने इसको भी रिपोर्ट नहीं किया। मैंने सोचा इसी में ही देखते हैं, लेकिन धीरे धीरे इसकी सारी पत्तियाँ गिरनी शुरू हो गई तो फिर ये प्लांट भी खाली होने लगा। फिर मैंने इसको भी रिपोर्ट किया, अच्छी वेल ड्रेन सोयल बनाई और फिर मैंने इसमें भी हल्दी वाला पानी डाल दिया। अब जाके इसकी पत्तियाँ गिरनी बंद हुई हैं। ये देखिए प्लांट। ये इंसुलिन का पौधा भी मैं उसी समय लेकर आई थी। पाँच छः दिन के बाद मैंने इसको रिपोर्ट कर दिया था। इसमें मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। बस मैंने इसको ऐसी जगह रखा था जहाँ पे सुबह शाम की धूप इसको मिले, क्योंकि तेज़ धूप में ये पत्तियाँ ब्राउन हो जाती थी। इसमें देखिए नई शूट आई और नई ग्रोथ शुरू हो चुकी है। बहुत ही हेल्दी ग्रोथ हो रही है इसमें। तो इस प्लांट में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। बस इसका मैंने धूप का ख्याल रखा। अब इसको मैंने धूप में निकाला है, क्योंकि अब सर्दियों की धूप है जो वो इतनी तेज़ नहीं होती। बाकी ये प्लांट जो है तेज़ धूप में रख सकते हैं, लेकिन उस समय थोड़ा रखने में प्रॉब्लम आ रही थी। उस समय देखिए मैंने इस जगह पे इसको रखा हुआ था जहाँ पे बस इसको जाती हुई धूप मिलती थी। इग्जोरा प्लांट, ये पिंक कलर का मैं उसी समय लेके आई थी। अब देखिए फ्लावरिंग हो रही है, उस समय बर्ड्स बनी हुई थी। इसमें भी कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं आई। वैसे मैंने एक वेल ड्रेन सोयल बनाकर पाँच छः दिन के बाद इसको भी रिपोर्ट कर दिया था। अब जब पानी सूखता है तभी मैं इसमें पानी डालती हूँ। तो मिट्टी में काफ़ी मैंने कंपोस्ट वगैरह डाल दी थी, तो काफ़ी अच्छी अब इसकी देखिए आपको लग रहा है हेल्दी ग्रोथ है इसकी। वो वीडियो भी मैं दिखाती हूँ जब मैं इसको लेकर आई थी, तो ये उस समय की वीडियो है। देखिए इसमें ग्रोथ कितनी अच्छी चली हुई थी और ये बर्ड्स भी बनी हुई थी। जिस पॉली बैग में ये लगा हुआ था उसमें सीडलिंग बास्केट थी अंदर, और बाद की जो मिट्टी आसपास थी वो भी बहुत बढ़िया थी। तो मैंने इसको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं किया, प्लांट को ऐसे ही लगा दिया था। पेशेंस और एक्सपीरियंस हर फील्ड में काम आता है, तो gardening में भी ये काम आता है, बहुत ज़्यादा काम आता है मैं तो कहूँगी। और इस तरह से मैंने सारे NURSERY के plants अपने बचा लिए। और मेरी ये वीडियो आपको कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए गंधराज का पौधा मैं कहीं से लेके आई थी उखाड़ के, और उसकी मैंने कटिंग भी लगा ली। तो कटिंग भी प्योर सैंड में लगाई और ये ग्रो हो गई। तो इस तरह से जब मुफ्त में प्लांट बनते हैं ना, तो हमें ऐसे लगता है हमारी लॉटरी लग गई है। तो ये बहुत ही अच्छा अनुभव होता है जो हमारी कटिंग ग्रो होती है। और इसके साथ ही मैं आज की यह वीडियो समाप्त करती हूँ। फिर मिलूँगी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, हैप्पी gardening. अरे एक प्लांट तो मैं भूल ही गई, ये देखिए, ये भी मैं NURSERY से उसी समय लेके आई थी। तो ये प्लांट की ग्रोथ भी बहुत बढ़िया चल रही है। ये तो बहुत हार्डी प्लांट है, इसकी मैंने कटिंग्स भी लगा ली थी उसी समय निकाल के।
और वो कटिंग भी पानी में लगाई थी और पानी में मैं अभी आपको दिखाऊँगी, वो भी बहुत बढ़िया ग्रो हो रही है, उनमें भी रूट्स आ गई हैं। ये देखिए, चार लगाई थी, दो में रूट्स आ गई हैं। तो इस तरह से भी मैं प्लांट्स पानी में भी कटिंग लगाकर बनाती हूँ तो ये भी मेरा काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहता है कटिंग में पानी, सॉरी, पानी में कटिंग लगाने का। तो ये भी चल जाती है, पौधे बन जाते हैं, बहुत सारे पौधे बनाए हुए हैं मैंने इस तरह से। तो चलिए फिर से आपको सभी को नमस्कार, हैप्पी gardening.